तो और नेक्स टोबिक इस प्रिंसिपल ऑफ इनर्जी बहुत वी कोमन सा डोबी क्या है इनर्जी नाइधर भी ग्रेट नौर भी देस्टोइट इस केंगे ट्रांसर फोन बोडी तो नौदर बोडी बच्पने सब पढ़ते हैं होंगे यह चैनल अर्जी नाइधर भी ग्रेट निक्राइटर नौर बी देस्तोइट इसटोइड इसकेंगे ट्रांसर फोन बोडी तो नौर भी देस्टोइट अनौदर पूड ठीक है यह आपका energy conservation केलाता है ठीक है इसी को prove करने के लिए confirm करने के लिए हम एक topic यहां पर लिखे आए है ठीक है तो यहां पर एक freely falling body में बना रहा हूं यहां पर एक block है मेरे पास जिसका हम आज कुछ भी रहा होगा है ठीक है अगर मैं block को drop करता हूं तो यहां पर इसका एक point माल लेता हूं एक कोई साग भी random point माल लेता हूं which is B और एक point माल लेता हूं फिल लास वाला point C तीन अलग अलग point है तीनों अलग अलग point पर confirm है कि body का kinetic potential different different होने वाला है इसको पूफ करना है इसलिए topic हम लोग यहां पर करने वाले है एक point पर आपको पता होना चाहिए कि जब body रुकी भी है तो kinetic energy कितना होगा जीरो और potential energy कितना होगा maximum यह तो मुझे confirm है यहां पर just before strike the ground kinetic energy कितना होगा आपका maximum potential energy कितना होना है जीरो अब मैंने बी परेंट जो लिया है यह exactly 50% नों तो लिया नहीं कि kinetic और potential दोनों बराबराबर हो जाएंगे ऐसा कुछ भी नहीं है हो सकता है कि अगर यह 70% होगा तो kinetic energy बड़ा होगा potential छोटा होगा यह potential बड़ा होगा तो kinetic छोटा होगा डिपेंड करता है ठीक है तो यहां पर जो मैंने height लिया है total height यह मैंने लिया है h ठीक है तो यह वाला जो height होगा a से b का वो मैंने consider किया x definitely this height will become h-x ठीक है यह height क्या हो जाना आपका h-x के बराबर ठीक है तो यह मेरा छोटा सा part है इसको simplify करते हैं पहले मैं कहां निकालने वाला हूँ 8.a पहले किस point के लिए निकालने वाला हूँ मैं a point के लिए a point पर निकालते हैं मुझे पता है अपकी बात है कि उसका velocity 0 है तो kinetic energy कितना होगा भया 8.a kinetic energy कितना होगा आपका 0 अगर 8.a पर मैं potential energy निकालूँगा potential energy का value कितना आएगा mgh ठीक है कौन से point की बात की मैंने a point की बात की ठीक है अब बात करते है 8.b 8.b में आप देखिए यहाँ पर माल लेते हैं इस जगे जो b point है इसका यह point माल लेता हूँ में कितना होगा इसका final velocity v माल लेता हूँ और इसका final अगर v है तो b point के बात वाला जो point हो जाएगा initial v और यह हो जाएगा v dash यह मैं consider कर लेता हूँ ठीक है तो यहाँ पर आप देखिए कर body a से v तक आएगा तो final जो velocity होगा कितना हो जाएगा इसके लिए v तो मेरा जो kinetic energy का value आएगा इस case में हो जाएगा आपका half mv square अब बात करते हैं potential energy की potential energy कितना होगा इस case में सोचिए मैं बढ़ा रहता हूँ directly mg h-6 बच्चों के दिमागों कहीं बार question आता है यहाँ पर के सरी तो x होना चाहिए ना नहीं यह होगा h-6 क्यों मैंने बोला था height above the earth surface potential energy के लगा है हाईट above the earth surface और मैं टोटल निकालूँगा mechanical energy किसके बराबर होगा sum of potential plus kinetic के बराबर potential का value कितना आ रहा भई है चेक करना एक बार अपने आसे potential का value आ रहा है mg h-mg x plus half mv square यह निकल रहा है total देख लो इसको मैंने simplify कर लिया mg h-mg x plus half mv square आगे मेरा value ठीक है अब मैं क्या करने वाला हूँ यहाँ पर character energy का value कितना है half mv square अब मैं आपर apply करने वाला हूँ equation of motion third v square is equal to u square plus 2g है जो कि सुनाओगा आप लोगोंने अब मैं यहाँ तक आ चुका हूँ इस जगे तक ठीक है तो इस situation में initial velocity कितना होगा जीरो v square is equal to kis के बराबर होगा 2g h का value कितना है x के बराबर h का value कितना ले रहा हूँ मैं x ठीक है तो मैं क्या करूंगा यहाँ पर यह वाला value उठाकर यहाँ पूट कर दूँ वी स्कॉर का value तो mechanical energy total होगा वो कितना हो जाएगा आपका mg h minus mg x x कॉमण ही बना लिए एक जैसा plus इसका value कर मैं यहाँ पूट कर दूँ एक काम करते हैं अलग पूट करके रख देते हैं यहीं पूट कर देते हैं तो value कितना हो जाएगा आपका half m as it is होगा वी स्कॉर का value 2g x हो जाएगा तो 2g x 2 से टूडा हो तो कितना value आएगा mg x इस से स्कॉडा हो तो total value कितना है आपके पास 8.b पर कितना value आया आपका अगें mg h इस से पहले देखे कितना value आ रहा है यह भी कितना था mg h यह भी कितना है मेरे पास mg h ठीक अब मैं निकालता हूँ 8.c कौन से point मैं निकाल रहा हूँ मैं c point पर calculate करते हैं value c point पर आने के बाद body का potential तो कितना हो जाना है zero kinetic कितना होगा half m v dash square देखो यहाँ पर final velocity में कितना माना हुआ है v dash तो value कितना आ जाएगा आपका half m v dash square ठीक है अब यह फिर से क्या लगाने वाला हूँ यहाँ पर equation of motion third v square is equal to u square plus 2g h formula होता है ठीक है अब यह देखे body जो उपर से नीचे आएगी तो आप यह अच्छा एक minute सबसे पहला तो यह काम करें कि मैं कहां के लिए किसके लिए बात करूँ यहाँ final velocity कितना होगा initial अगर zero मान दूँ तो यह कितना हो जाएगा v dash square हो जाएगा आपका half m v dash का value कितना है 2g h v dash square का value actual में ठीक है इसको इस से उड़ाएं तो kinetic energy कितना होगे आपके पास again mgh तो आप देखेंगे है कि energy at point energy at point B and energy at point C यहाँ देखिए 8 point कितना रहा है total mgh यहाँ total कितना रहा आपका mgh और यहाँ total कितना रहा है आपका mg तो मतलब हर point पे energy क्या हो रही है आपकी conserve हो रही है तो यह energy conservation को हमने अब confirm किया है कि हाँ यह ऐसा हो रहा है energy at point A, B, C freely falling body किसी point पर निकालेंगे तो और point पे energy का level क्या होगा बराबर होगा energy at point A, B and C is always equal in that case ठीक है तो हमारा जो next topic के हो क्या दिया हुआ है Einstein mass energy equivalence बड़ाई common topic है और बहुत सारे बच्चेस को बहुत अच्छे जानते हैं कि यह हम किसकी बात कर रहे है E is equal to mc square की बात कर रहे हैं यहाँ पर किसने जैसा equation Albert Einstein उन्होंने क्या बोला कि जो यहाँ पर m है mass है वो किसमे करनूट हो से directly energy में और energy directly किसमे करनूट हो जाती है mass में ऐसा इस equation में बताया है मतलब wise versa mass energy अगर mass करनूट हो जाए तो energy मन जाएगी energy करनूट हो कि तो directly किसमे मन जाएगी mass में करनूट हो जाएगी E is equal to mc square का formula है E यहाँ पर क्या है energy M क्या है mass और C क्या है spirit of light spirit of light कितना दिया होता है आपका 3 multiply by 10 की पावर 8 meter per second वो भी कहाँ पर vacuum में spirit of light in vacuum कितना दिया होता है 3 multiply by 10 की पावर 8 meter per second ठीक है vacuum में यहाँ पर इसने क्या बताया कि energy किसमे करनूट हो सकती directly mass में और mass किसमे करनूट होगा energy मतलब यह wise versa एक दूसरे में interchange हो जाते हैं अब यहाँ पर यह बताया हुआ है कि जब mass अगर disappear होगा मतलब mass अगर convert होगा तो किसमे करनूट होगा energy में तो इसने बोला कि mass अगर disappear होगा तो क्या बन जाएगा energy energy appear हो जाएगी if mass disappear energy will appear इस energy will disappear then mass definitely will appear अगर energy यहाँ पहले mass से बात करते हैं mass disappear हुआ तो energy appear हो जाएगा अगर energy disappear होता है तो क्या हो जाएगा mass appear हो जाएगा ठीक है यहाँ पर ऐसे लिख सकते हैं कि m is equal to e upon c square यहाँ पर c again क्या होगा आपका speed of light in vacuum 3 multiply by 10k power rate meter per second अगर आप बात करें energy जो रिलीज बन दी है कहाँ पर earth और star पर sorry sun और star पर sun क्या है कि star है वहाँ पर क्या होता है hydrogen हो होते हैं क्या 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 करते है मां होता है कुछ mass होता है तो किस पर करनाट हो जाता है डारेकली energy वहाँ इनर्जी किस में करनाट होती है mass पर तो वहाँ से उसके लिए relation है e is equal to mc square Einstein energy mass equation is equal to mc square यह सीधा कहाँ पर होता है प्रोसेस है sun पर और star पर ठीक है तो यह आपका energy mass equation है ठीक है Einstein energy mass equation बड़ा ही commons आए e is equal to mc square यहाँ पर आपके speed of light है common word बहुत ही common word दिया हुआ है ठीक है तो अब इसको ध्यान रखें next topic करते है